वेलकम तो माई चानल देशी कुक, आज की रेसिपी है स्टॉबरी मिल्क शेक, पहले इसे बनाना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि यह मिल्क शेक कैसे बनता है, मैंने यहां पे लिए हैं 10-12 स्टॉबरी इसको इस तरह से छोटा-छोटा काट लिया है, हम जार ले लेंग एक चमज शहर, इसको कवर कर देंगे, अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, अब हम इसका ढकन लगा देंगे, इसको थंडा होने के लिए फ्रिज में आदा घंटा रख देंगे अगर आप चाहें तो इंस्टेंट भी से सर्फ कर सकते हैं आइस क्यूब के साथ ग्लास ले लेंगे, एक चमच हनी से हम ग्लास को इस तरह से डेकॉरेट कर देंगे अच्छे से थंडा हो चुका है, चलिए अब हम इसे सर्फ कर लेंगे स्टाबरी मिलक्षेक बनकर बिल्कुल तयार है, यह बहुत सिंपल और ईजी और टेस्टी रेसिपी है, एक बार आप ज़रूर ट्राइक करें अगर आपको हमारी यह रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो देसी कुक चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे हमें सपोर्ट मिलता है बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन आ सके हमारे हर न्यू रेसिपी की, जल्द ही मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ तब तक के लिए आप हमारे दूसरे वीडियो भी देख सकते हैं